स्काई मेल ने चेतावनी दी है कि 20 अप्रैल से 26 अप्रैल तक विदर्भ, मराठवाड़ा और कोकण और मध्य महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में गरज के साथ बारिश होगी। राज्य में कोरोना वायरस बढ़ रहा है। चार हजार से अधिक रोगी पाए गए हैं, जबकि दूसरी ओर जलवायु परिवर्तन ने किसानों को बहुत परेशान किया है। कोरोना के प्रकोप को रोकने के लिए लॉकडाउन को 3 मई तक बढ़ा दिया गया। दूसरी ओर हवा में बदलाव के कारण किसान और बागवान चिंतित है। स्काई मेल ने चेतावनी दी है कि 20 अप्रैल से 26 अप्रैल तक विदर्भ, मराठवाड़ा और कोकण व मध्य महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में गरज के साथ बारिश होगी। कुछ हिस्सों में हल्की सी मध्यम बारिश होगी। दूसरी ओर मुंबई सहित कई शहरों में एक ही समय उच्च तापमान का अनुभव होने की संभावना है। अकोला, जलगांव जिले में उच्च तापमान 40 डिग्री सेल्सियस है। nagpur, भंडारा, गोंदिया, यवतमाल, वाशिम और चंद्रपुर में बारिश की उम्मीद है। इसके अलावा नांदेड़, बीड, उस्मानाबाद, लातूर, सोलापुर, सांगली, सातारा, कोल्हापुर, सिंधुदुर्ग, रत्नागिरी और पुणे में भी बारिश हुई है। इस सप्ताह के दौरान राज्य में वातावरण शुष्क था। आसपास के राज्यों में आर्द्रता अधिक रहेगी और महाराष्ट्र के अधिकांश हिस्सों में बारिश हो सकती है और दूसरी ओर तापमान में वृद्धि होने की भी संभावना है। INBCN NEWS के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।